इस विडियो हैं बात करने वाले हैं इंटर्वियू रिलेटेट कॉस्सेंट देखो मैंने कॉस्टन लिखा है राइट प्रोग्राम तो फाइंड फॉर्स रिपिटेट कारेक्टर इन एस्टिंग तो हम लोग क्लास का तो अगर आपका छुट गया था प्रिविएस विडियो देख लो, very very important for the interview purpose, हम लोग 1 से लेकर 10 तक जो questions कवर कर रहे हैं, ये interview के लिए very very important, अगर जहाँ आप Java की profile पर कहीं interview देने जाते हो, तो आपको string class से questions पूछा जा सकता है, और जो 1 से 10 हम लोग discuss कर रहे हैं, इन ही में से पूछेगा, ठीक है, चलिए, बात करते हैं, आज का question ह हमारा write a program to find the first repeated character in a stream, अब इसका क्या मतलब हुआ, देखो मैं आपको example देखे समझाता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा दीपक, DEV, मतलब दीपक developer, अब इन में से देखो, जो first जो character है, वो first repeated character को print करवाना है, second वाले को नहीं, तो first D है आपका, D repeat हो रहा है न, only D को print कर रहा clear point, I hope clear कि यह questions का मतलब क्या है, चलिए हम practical discuss करते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, एक file बना लेता हूँ, file का name दे दिया, मैंने str12.java, ठीक है, and then save कर लिया, class बना लेते हैं, हम लोग, my string class का name कुछ भी दे सकते हो, and then main method, user से input लेना है, तो आप scanner class का object create कर लो, ठीक है, then new scanner system.in, अब आपको import भी करना परेगा इसको, ठीक है, तो import कर लो, आप scanner class को, java.util.scanner, semicolon, ठीक है, अब user को एक message देते हैं, हम लोग की, आपको इन string इंटर करो, ठीक है, तो system.out.print, डालन, और यहां पे message देता हूँ, enter word, कोई word इंटर करो, ठीक है, उन में से find करना है, clear point, चलिए, अब यहां पे मैं उसको, जो भी string इंटर करेगा user, हम उसको str वाले variable में store करा लेगे, input.next line method की help से, चलिए, suppose करो, यहां पे enter किया, user ने, मैं अपना ही name लिख देता हूँ, debug dev, ठीक है, तो मुझे यह जो debug dev है, debug developer dev लिखा वे ने, यह वाली string जो है, आपका str variable में store हो जाएगा, clear, str string type की variable है, चलिए, अब यहां पे हम लोग क्या करते है, logic लगाते है, ठीक है, इफ, sorry, for loop लगाओगे, if not, चलिए, अब indexing आपको पता है, जो की basically area का 0 से start होता है, ठीक है न, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, तो हमारे 0 number index पर क्या है, d है, फिर 1 पर e है, 2 पर e है, तो हम यहां पर क्या कर लेता है, इन, आई इसको print करा लेता है, 0 से start, आई less than str, total जो length है उसका, वो print हो जाएगा, length method यूज कर लो, ठीक है, number of, basically कितने इसके अंदर, जो character से string के अंदर, वो सारी चीज़े print हो जाएगा, and then, I plus plus, इस तरीके से कर लो, अब इसके अंदर आप क्या करोगे, एक और loop लगाओग तो सबसे पहले loop लगाने, इस पहले मैं एक variable ले लेता हूँ, count name का, हम क्या करेंगे, कि जो भी value, जो भी character repeat होगा न, उसको count में हम स्टोर करा लेगे, ठीक है, and then, next for loop लगाओ, in, j equal to, same link देता हूँ, 0, j less than str, dot length method, and then, j plus plus, ठीक है, अब ये करेगा क्या, तो j की value जो 0 है, तो 0 number index पे, i की विले, हमेंने same, इसमें pass कर दिया, j maybe, ठीक है, ये क्या करेगा भाई, ये check करेगा, सारे character के साथ, repeated, one by one, सारे character के साथ, check करेगा, ठीक है, तो उसके बाद, check करने बाद, यहाँ भी condition लगा देता हूँ, मैं, अगर आ i, i number, मतलब 0 number index पे, जो है, और जो string, caret, जो j number position, दोनों equal है, तो आप क्या करो, यहाँ पे लिख देता हूँ, मैं count, plus, plus, count, plus, clear point, done, तो 0 number position पे, जो ये है, और जो आपका j है, ये सारे character के साथ, check करेगा, one by one, ठीक है, अगर जो equal होता है, तो count में increment करता है, clear point, and then, इसके बात, यहाँ पे मैं condition लगा देता हूँ, अगर आपका count, greater than one, मतलब more than one, एक से जादे बार वो repeat हो रहा है, तो आप क्या करो, system.out.println, और यहाँ पे मैं print करा देता हूँ, first, repeated, repeated, repeating, repeated, ऐसा लिख दो, repeated character is, repeating कर दो, चले, repeating character is, जो repeat हो रहा है, then, plus, आपको क्या करना है, str. यहाँ पे लगा दो, caret, जो आपका index number यहाँ पे पास करोगे, अगर यह आपका है, यहाँ पे हो रहा है, match कर रहा है, तो हम इसको print भी करवा रहा है, ठीके न, और वो count आपका more than one, greater, greater, one का मतलब क्या हूआ, एक से जादा वार जो repeat हो रहा हो, ठीके न, and then, उसके बाद क्या अगर होगे वाई, उसके बाद break कर दो, चले, break कर दिये, अब पहले इसको चलाते है, हमारा चलता है, logic तो लग गया, let me check, cd desktop पे मेरा folder है, cd java नाम का folder है, javacstr12.java file का ने में, compiles, find not, error आ रहा है, और यहाँ पे i को print कराना है, जेक हो नहीं, यह, यह, इसमें check कर रहा है हम, ठीक है, and then, फिर से compile करो, देखो, compiles find, class का नेम है, my string, चले, हमने यहाँ पे लिखा, दीपक, d ev, अब इसमें देखो, first repeated character d है, तो d ही print होनी चलिए आपका, first repeating character is d, देखो, आ रहा है, अगर जा मैं यहाँ पे कुछ और लिख देता हूँ, जावा, जावा, दीपक, ऐसा कुछ लिख दिया, तो इसमें देखो, first repeated character a है, तो a print होना चीए आपका, देखो, a आ रहा है, clear point, यह questions कई बार पूछा गया है, very very important for the interview purpose, I hope clear, ठीक है, चलिए, तो इसको आप note कर लो, note करके practical करो, ठीक है, practical करोगे, तभी logic clear रहेगा, ठीक है, note करके practical करो, and then like करो, comment करो, subscribe करो, यार, मिलते हैं next video, thank you, bye bye.